हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल SSC TOOLS में। तो हिस्ट्री की क्लासेस में आज का हमारा टॉपिक रहेगा आधुनिक भारत में प्रेस का विकास। तो क्वेश्चन को देखने से पहले हम पहले कुछ फैक्ट को देख लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चंस पे आएँगे। तो यहाँ से देखते हैं क्वेश्चंस को देखने से पहले ये फैक्ट हैं कुछ, ये याद कर लो पहले, फिर क्वेश्चंस पे देखेंगे। भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो बंगाल गजट। भारत का पहला जो समाचार पत्र था, समाचार पत्र यानी कि न्यूज़पेपर, वो बंगाल गजट था भारत का। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार। तो अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार का संस्थापक कौन था? तारकनाथ दास। तो तारकनाथ दास का नाम किससे संबंधित है? अमेरिका में चलाया था फ्री हिंदुस्तान। तो ये एक अखबार था फ्री हिंदुस्तान अखबार, ये तारकनाथ दास ने अमेरिका में चलाया था। भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो प्रथम समाचार पत्र यानी कि न्यूज़पेपर जो अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित हुआ था और भारतीयों द्वारा प्रकाशित था। तो ये प्रथम अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा था जो अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो हिंदू पैट्रियट। तो हिंदू पैट्रियट का नाम आता है इसमें। हिंदू पैट्रियट जो था वो अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था भारतीयों द्वारा, और इसका संपादक जो है वो हरिश्चंद्र मुखर्जी को माना जाता है। हरिश्चंद्र मुखर्जी संबंधित है हिंदू पैट्रियट के संस्थापक। तो हिंदू पैट्रियट के संस्थापक कौन है? हरिश्चंद्र मुखर्जी। और इन्होंने नील आंदोलन का समर्थन किया था। तो नील आंदोलन क्या था, ये हमने प्रीवियस वीडियोस में देखा था 1859 में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद नील नील आंदोलन शुरू हुआ था। जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति उसके ठीक बाद नील आंदोलन शुरू हुआ था सबसे पहले। और इसका जो समर्थक था वो हिंदू पैट्रियट न्यूज़पेपर था जो हरिश्चंद्र मुखर्जी द्वारा चलाया गया था। नेक्स्ट है हरिजन का प्रथम अंक। हरिजन का प्रथम अंक 1933 में प्रकाशित हुआ था। तो हरिजन जो है वो महात्मा गांधी ने चलाया था। 1933 में इसका प्रथम अंक पुणे से प्रकाशित हुआ था। पुणे का है महाराष्ट्र में। फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार राजा राममोहन राय ने शुरू किया था। तो फारसी साप्ताहिक है, ये फारसी भाषा में लिखा गया था और साप्ताहिक मतलब हर सप्ताह आता था। कौन सा अखबार? मिरातुल अखबार। तो ये राजा राममोहन राय। इंडियन मिरर 1880 कलकत्ता से शुरू हुआ था ये। तो कलकत्ता में हुआ था ये शुरू, कौन सा? इंडियन मिरर 1880 में। और इससे संबंधित था मदन सॉरी मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर। तो हम कहाँ थे? इंडियन मिरर पे। तो इंडियन मिरर 1880 में कलकत्ता से प्रकाशित होता था। और इंडियन मिरर का जो संस्थापक कौन था?
इंडियन मिरर 1880 कलकत्ता से, और मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर, ऐसे देख कर याद कर लेना कि इंडियन मिरर जो मिरर शीशा है कौन देखता था, वो मनमोहन घोष, मन को मोहन करने वाला घोष, और देवेंद्र नाथ टैगोर, ये दोनों इंडियन मिरर, ठीक है, कलकत्ता से 1880 में प्रकाशित होता था। मिरातुल अखबार राजा राम मोहन राय, फारसी साप्ताहिक था ये। अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष, तो अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अमृत बाजार ये पूछते हैं अक्सर, तो शिशिर कुमार घोष। केसरी बाल गंगाधर तिलक इंपॉर्टेंट है। सोम प्रकाश ईश्वर चंद्र विद्यासागर की है, सोम प्रकाश ईश्वर चंद्र विद्यासागर। फिर इंडियन ओपिनियन के संपादक कौन थे? तो इंडियन ओपिनियन के संपादक मनसुख लाल नजर थे। तो मनसुख लाल नज़र कौन थे? इंडियन ओपिनियन के संपादक थे। तो इंडियन ओपिनियन एक समाचार पत्र था जिसके संपादक या पत्रिका थी जिसके संपादक मनसुख लाल नजर थे। फिर अंग्रेजी में वंदे मातरम, वंदे मातरम प्रकाशित की थी अरबिंदो घोष ने। तो अरविंद घोष ने वंदे मातरम अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित हुई थी जो। फिर स्वदेश वाहिनी के कौन थे? रामकृष्ण पिल्लई। स्वदेश वाहिनी के रामकृष्ण पिल्लई। फिर अंग्रेजी में इंडिपेंडेंट मोतीलाल नेहरू। इंडिपेंडेंट किसकी थी? मोतीलाल नेहरू की थी और ये अंग्रेजी में प्रकाशित होती थी पत्रिका independent Motilal Nehru. Swadesh Vahini Ramakrishna Pillai, Indian Opinion Mansukh Lal Nazar, Vande Mataram Aurobindo Ghosh अंग्रेजी भाषा में। फिर लेबर किसान गजट एम सिंगारवेलु, मतलब लेबर और किसान का गजट जो था वो एम सिंगारवेलु। इनकलाब गुलाम हुसैन, इनकलाब किसकी पत्रिका थी? गुलाम हुसैन की। तो इनकलाब, इनकलाब से ही तो गुलामी जो है वो टूटी थी, तो इनकलाब गुलाम हुसैन। नवजीवन महात्मा गांधी, नवजीवन के कौन थे संपादक? महात्मा गांधी थे। स्वराज्य टी प्रकाशम, स्वराज्य जब राज अपना राज्य आया तभी प्रकाश आया, तो टी प्रकाशम। प्रभात के एन सी केलकर, केलकर मतलब खेलकर, जैसे सुबह होती है प्रभात होती है तभी खेल खेलते हैं बच्चे, तो केलकर। मूक नायक का बी आर अंबेडकर, मूक नायक मतलब बिना बोले देखते रहने वाला नायक, तो बी आर अंबेडकर। तो एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? बंगाल गजट। फिर फ्री हिंदुस्तान अखबार अमेरिका में किसने चलाया था? तारकनाथ दास ने। भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? हिंदू पैट्रियट, जिसके संपादक कौन थे? हरीशचंद्र मुखर्जी। हरीशचंद्र मुखर्जी हिंदू पैट्रियट के संपादक थे और ये नील आंदोलन का समर्थक था, हिंदू पैट्रियट जो था। उसके बाद हरिजन का प्रथम अंक 1933 में कहाँ से प्रकाशित होता था? पुणे से। फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार राजा राम मोहन राय का था। इंडियन मिरर 1880 कलकत्ता से मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर।
नेक्स्ट है अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष, केसरी बाल गंगाधर तिलक, सोम प्रकाश ईश्वरचंद्र विद्यासागर, इंडियन ओपिनियन मनसुख लाल नजर। अंग्रेजी में वंदे मातरम अरविंदो घोष, स्वदेश वाहिनी रामकृष्ण पिल्लई। नेक्स्ट है Independent Motilal Nehru, Labour Kisan Gazette M Singaravelu, Inquilab Ghulam Hussain, Navjivan Mahatma Gandhi, Swarajya T Prakasam, Prabhat N C Kelkar और Mook Nayak B R Ambedkar. Next आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारी राफ्त गोफ्तार। तो राफ्त गोफ्तार दादा भाई नौरोजी। तो दादा भाई नौरोजी की एक और बताई थी आपको प्रीवियस वीडियोस में कि poverty and the un British rule in India, वो भी दादा भाई नौरोजी की थी। तो राफ्त गुफ्तार किसकी है? दादा भाई नौरोजी। संध्या ब्रह्म बांधव उपाध्याय। तो ब्रह्म बांधव उपाध्याय किसकी थी? संध्या। मतलब संध्या किसकी थी पत्रिका? Brahma Bandhav Upadhyay. The Socialist S A Dange. The Socialist किसकी थी? एस ए डांगे की। The Leader Madan Mohan Malaviya. The Leader एक तरह से अच्छे लीडर कौन थे? Madan Mohan Malaviya. The National Herald, तो the National Herald Jawaharlal Nehru. The National Herald Jawaharlal Nehru. The Pioneer George Allen. George Allen किसके थे? The pioneer के। दैनिक आज, दैनिक आज के थे शिव प्रसाद गुप्त। शिव प्रसाद गुप्त किसके थे? दैनिक आज के थे। नेक्स्ट प्रताप ज्योति पत्रिका वो कानपुर से प्रकाशित होती थी और इसके जो संस्थापक थे या संपादक थे वो विजय सिंह पथिक थे। तो प्रताप के विजय सिंह पथिक थे। बिजौलिया आंदोलन से संबंधित थे, ये आगे क्वेश्चन में देख लेना। हरिजन के जो संपादक थे वो महात्मा गांधी थे। बहिष्कृत भारत ये बी आर अंबेडकर थे और बहिष्कृत भारत जो थी वो मराठी पाक्षिक थी, यानी कि मराठी भाषा की थी बहिष्कृत भारत बी आर अंबेडकर की। अल हिलाल, अल हिलाल अबुल कलाम आज़ाद से संबंधित है। अबुल कलाम आज़ाद की पुस्तक थी अल हिलाल, या पत्रिका थी अल हिलाल अबुल कलाम आज़ाद। हिंदू सुब्रमण्यम अय्यर, हिंदू के संपादक थे सुब्रमण्यम अय्यर। सुधारक के गोपाल कृष्ण गोखले, गोखले ने ही सुधारा था तो सुधारक के Gopal Krishna Gokhale. Voice of India Dada Bhai Naoroji की, तो दादा भाई नौरोजी की दो यहाँ आ चुकी हैं, कौन कौन सी? यहाँ से सबसे पहले आई थी राफ्त गोफ्तार जिसमें दादा भाई नौरोजी का नाम आया था। उसके बाद इसके बाद आई है वॉइस ऑफ इंडिया, ये भी दादा भाई नौरोजी की है। वॉइस ऑफ इंडिया वॉइस किसकी थी? दादा भाई नौरोजी की। बंगाली एस एन बनर्जी, बा से बंगाली बा से बनर्जी, तो एस एन बनर्जी सुरेंद्र नाथ बनर्जी की बंगाली है। बॉम्बे क्रॉनिकल फिरोज शाह मेहता, फिरोज शाह मेहता बॉम्बे से ही संबंधित थे, तो बॉम्बे क्रॉनिकल किसने लिखी? फिरोज शाह मेहता ने। जस्टिस टी एम नायर ने, नायर मतलब एक साथ से समझ लो न्यायाधीश, और जस्टिस कौन होता है? न्यायाधीश, तो टी एम नायर।
नेक्स्ट है न्यू इंडिया और कॉमनवील, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। न्यू इंडिया और कॉमनवील एनी बेसेंट की थी, तो न्यू इंडिया और कॉमनवील एनी बेसेंट। अब यहाँ young India Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi young थे, यंग इंडिया। कॉमन कौमी आवाज़ तो जे जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू की है ये जे एल एन, तो जवाहरलाल नेहरू की है कौमी आवाज़, कौम की आवाज़ ऐसे समझ लेना, कौमी आवाज़ जवाहरलाल नेहरू। इसके बाद है कॉमरेड, कॉमरेड किसकी है? मोहम्मद अली की है, मोहम्मद अली की है कॉमरेड। अब क्वेश्चंस पे आ जाते हैं जल्दी से। तो क्वेश्चंस पे देख लेते हैं। आधुनिक भारत में प्रेस का विकास। पहला क्वेश्चन, भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो बंगाल गजट देखा था हमने। सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप किसने लागू की थी? तो प्रेस पर से जो प्रतिबंध था वो लागू किया था प्रेस सेंसरशिप वेलेजली ने। मतलब प्रेस पर से जो भी पत्रिकाएँ छपती थी उस पर सेंसरशिप लागू कर दी थी वेलेजली ने सबसे पहले। वेलेजली कौन था? सहायक संधि जो लाया था वो वेलेजली था। 1878 में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है वो लिटन के काल में आया था, लिटन। लेकिन इसके रद्द करने वाला कौन था? लिटन के बाद जो रिपन आया था उसने इसको रद्द किया था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का प्रवर्तन लिटन ने किया था, प्रवर्तन तो लिटन ने किया था, लेकिन रद्द किसने किया था? इसके बाद जो आया था रिपन, उसने। रिपन अच्छा वॉइसर या गवर्नर जनरल था। वह गवर्नर जनरल जिसके समय में भारतीय भाषा में प्रेस अधिनियम समाप्त किया गया, मतलब भारतीय भाषा प्रेस अधिनियम समाप्त किया गया तो लॉर्ड रिपन के काल में। मतलब ये जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है ना, वर्नाकुलर का मतलब यही होता है भारतीय की जो लोकल भाषा होती है ना उसको कहते हैं वर्नाकुलर। तो भारत की जो लोकल लैंग्वेज थी उसमें आ, उसमें आप पत्र को या पत्रिका को संपादन नहीं कर सकते थे, ऐसा ये एक्ट आया था। तो इसको हम भारतीय भाषा प्रेस अधिनियम भी कह देते हैं। तो भारतीय भाषा प्रेस अधिनियम को समाप्त किसने किया था? रिपन ने किया था। पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो बाल गंगाधर तिलक थे। तो बाल गंगाधर तिलक पत्र जो पत्रकार का कर्तव्य था उसका निर्वहन करते हुए सबसे पहले जेल गए थे। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने चलाया था? तो तारकनाथ दास ने चलाया था, शुरू किया था। फारसी साप्ताहिक है मिरातुल अखबार, ये राजा राम मोहन राय का है। उसके बाद 1880 के दशक में इंडियन मिरर अखबार का प्रकाशन कहाँ से होता था? कलकत्ता से होता था इंडियन मिरर का। और ये किसका था? मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर का था, इंडियन मिरर कलकत्ता से। फिर गदर पत्र का प्रथम अंक प्रकाशित हुआ था उर्दू भाषा में, और गदर पत्र जो था वो एक साप्ताहिक पत्र था, यानी कि सप्ताह वीकली आता था, और इसका प्रथम अंक उर्दू भाषा में प्रकाशित हुआ था।
नेक्स्ट है अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष, याद होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष की है। उसके बाद लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की सेवा के उद्देश्य से जो समाचार पत्र प्रारंभ किया था वो केसरी था। बाल गंगाधर तिलक का कौन सा था? केसरी। फिर कांग्रेस की आलोचना कौन सी पत्रिकाएँ, लोकप्रिय पत्रिकाएँ करती थी? तो कांग्रेस की जो आलोचना करती थी वो बंगवासी, काल और केसरी। केसरी तो तिलक की ही थी, फिर काल और बंगवासी ये दोनों भी कांग्रेस की आलोचना करती थी, काल, बंगवासी और केसरी। फिर वह समाचार पत्र जिन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के काल में क्रांतिकारी, तो क्रांतिकारी आंदोलन की यानी कि क्रांतिकारी आतंकवाद की वकालत किसने की थी? तो वो समाचार पत्र जो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के काल में क्रांतिकारी आतंकवाद, मतलब क्रांतिकारी आतंकवाद का मतलब ऐसा समझ सकते हो, गरम दल के जो नेता थे उनका वकालत कौन करता था? तो संध्या, युगांतर और काल। तो नाम से ही पता लग रहा है ये क्रांतिकारी आतंक आतंकवाद की वकालत करते होंगे। तो कौन सी थी? संध्या, युगांतर और काल। और युगांतर खासतौर से याद रखना, युगांतर जो था वो अनुशीलन समिति एक थी, उसकी पत्रिका थी ये। वहाँ से ये दो नाम याद रखना, युगांतर जो थी पत्रिका वो कलकत्ता की थी और अनुशीलन समिति की पत्र पत्र था ये। और ये किस किस से प्रकाशित होता था? तो बारीन्द्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त और अविनाश भट्टाचार्य, ये तीन नाम याद रखने इसमें। बारीन्द्र कुमार घोष का नाम और भूपेंद्र नाथ दत्त का नाम इम्पोर्टेंट है। युगांतर ये लोग चलाते थे कलकत्ता से और अनुशीलन समिति का ये एक पत्र था। ये क्या था आगे जाके और पढ़ेंगे डिटेल में। नेक्स्ट है सोम प्रकाश किसका था? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर का सोम प्रकाश था। इसमें से उदारवादियों की नीति का प्रचारक कौन था? तो लीडर। लीडर जो अखबार था वो उदारवादी जो नेता थे उनकी नीतियों का प्रचारक था लीडर। दी इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा जाता था तो उर्दू भाषा में नहीं छापा जाता था, उर्दू भाषा में गदर था, पीछे हमने देखा था, तो इंडियन ओपिनियन नहीं था ये। द इंडियन ओपिनियन पत्र के प्रथम संपादक कौन थे? तो इंडियन ओपिनियन के मनसुख लाल नजर थे। फिर साप्ताहिक पत्र के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किसने किया था? होम रूल पार्टी ने किया था। होम रूल लीग किसकी थी? एनी बेसेंट की थी। भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र हिंदू पैट्रियट पहले भी हम देख चुके हैं। हिंदू पैट्रियट के संपादक कौन थे? हरिश्चंद्र मुखर्जी, और इसने नील आंदोलन का समर्थन किया था। फिर नेक्स्ट है वंदे मातरम, जो अंग्रेजी भाषा का साप्ताहिक समाचार पत्र था वो अरविंदो घोष का था, वंदे मातरम अरविंदो घोष। उसके बाद अखबार जो प्रकाशन पटना से होता था तो इंडियन नेशन, इंडियन नेशन जो है वो पटना से प्रकाशित होता था। स्वदेश वाहिनी के संपादक कौन थे? तो रामकृष्ण पिल्लई, ये भी हम देख चुके हैं, स्वदेश वाहिनी के रामकृष्ण पिल्लई। अंग्रेजी पत्र इंडिपेंडेंट जुड़ा था तो मोतीलाल नेहरू से जुड़ा था इंडिपेंडेंट।
अब उसके बाद ये पत्र है और उसकी भाषा पहचानी है। तो भारत मित्र, तो भारत मित्र ऐसा समझ सकते हो, ये जो समाचार पत्र है भारत मित्र, तो भारत का मित्र कौन है? हिंदी भाषा है। भारत मत मराठी, माँ से मत, माँ से मराठी। प्रजा मित्र, तो प्रजा का मित्र कौन है? गुजराती। गुजराती लोग व्यापारी होते हैं और व्यापारी लोग प्रजा के मित्र होते हैं, अच्छे से व्यवहार करते हैं। नायक बंगाली, नायक कहाँ से आते थे? जो भी नेशनल मूवमेंट्स चले थे उसका नायक बंगाल से आते थे ज़्यादातर। दैनिक आज शिव प्रसाद गुप्त का है, देख लिया था हमने। The leader Madan Mohan Malviya का, the national Herald Jawaharlal Nehru का। इसके बाद है the pioneer George Allen का। कानपुर से प्रकाशित जिस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजौलिया आंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विषय बनाया था वो था प्रताप। प्रताप समाचार पत्र का विजय सिंह पथिक ने प्रकाशन किया था और बिजौलिया आंदोलन को समूचे भारत का चर्चा का विषय बना दिया था। हरिजन के प्रारंभकर्ता कौन थे? तो महात्मा गांधी। नेक्स्ट, हरिजन जो था गांधी जी द्वारा शुरू किया गया था साप्ताहिक समाचार पत्र, तो इसका प्रथम अंक 1933 में कहाँ से प्रकाशित हुआ था? तो पूना या पुणे से, महाराष्ट्र में जो है। मराठी पाक्षिक बहिष्कृत भारत, तो बी आर अंबेडकर का था ये बहिष्कृत भारत। फिर अबुल कलाम आज़ाद का कौन सा था? अल हिलाल। अल हिलाल जो है वो अबुल कलाम आज़ाद का पत्र था। नेक्स्ट, 1920 में लाहौर से लाला लाजपत राय द्वारा जिस उर्दू समाचार पत्र का प्रारंभ किया गया था वो था वंदे मातरम। तो वंदे मातरम का और जो उर्दू है, वंदे मातरम पहले भी हमने देखा था, जो अंग्रेजी भाषा का था वो अरविंद घोष का था, लेकिन उर्दू भाषा का जो समाचार पत्र है लाहौर से लाला लाजपत राय द्वारा 1920 में, वो वंदे मातरम है। हिंदू का संपादक कौन है? तो सुब्रमण्यम अय्यर। सुधारक का Gopal Krishna Gokhale. Voice of India Dadabhai Naoroji. फिर बंगाली का कौन है? S N Banerjee. Bombay Chronicle का Firoz Shah Mehta. Commonweal Annie Besant. New India और कॉमनवील दोनों Annie Besant. Leader Madan Mohan Malviya. Searchlight का सच्चिदानंद सिन्हा। इंडिपेंडेंट का मोतीलाल नेहरू। जस्टिस का टी एम नायर। नेक्स्ट है अबुल कलाम आज़ाद का कौन सा पत्र था? तो अल हिलाल। फिरोज शाह मेहता का बॉम्बे क्रॉनिकल। एनी बेसेंट का न्यू इंडिया और कॉमनवील। महात्मा गांधी का यंग इंडिया। लोकमान्य तिलक का केसरी। कौमी आवाज़ किसका था? जवाहरलाल नेहरू का कौमी आवाज़ था। और नेक्स्ट है नवजीवन किसका था? नवजीवन जो है वो महात्मा गांधी का था, नवजीवन और यंग इंडिया दोनों। नवजीवन नया जीवन महात्मा गांधी ने दिया था, ऐसा समझ सकते हैं। स्वराज्य टी प्रकाशम का था। प्रभात एल सी केलकर का था, एन सी केलकर का था प्रभात। कौमी आवाज़ जवाहरलाल नेहरू। महात्मा गांधी का यंग इंडिया, तिलक का केसरी, एनी बेसेंट का कॉमनवेल और एक और था New India, New India Commonweal दोनों।
आ, ये दोनों एनी बेसेंट के थे। महात्मा गांधी का यंग इंडिया कहाँ तक पहुँच गए थे? हाँ, एनी बेसेंट का न्यू इंडिया, दादा भाई नौरोजी का राफ्त गोफ्तार दादा भाई नौरोजी। फिर एनी बेसेंट द्वारा जो दो निकाले गए थे अखबार, वो कौन से थे? कॉमनवील और न्यू इंडिया। तो न्यू इंडिया और कॉमनवील एनी बेसेंट द्वारा। विपिन चंद्र पाल का न्यू इंडिया, अरविंदो घोष का वंदे मातरम, ब्रह्म बांधव उपाध्याय का संध्या। तो संध्या पढ़ा था, इंपॉर्टेंट है, ब्रह्म बांधव उपाध्याय जो क्रांतिकारी आंदोलन की वकालत करता था ये। फिर मोहम्मद अली कॉमरेड, तो कॉमरेड इंपॉर्टेंट है, याद रखना मोहम्मद अली। ऐसे डांगे की कौन सी थी? द सोशलिस्ट, समाचार पत्र द सोशलिस्ट ऐसे डांगे। नवयुग किसकी थी? मुजफ्फर अहमद, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इनकलाब गुलाम हुसैन इंपॉर्टेंट है। लेबर किसान गजट एम सिंगार वेलू। तो ये हमारा आज, आज का चैप्टर कंप्लीट होता है। तो दोस्तों ये सब रिवाइज़ करते रहना अच्छे से, बार बार वीडियो को देखेंगे तो आपको सब याद हो जाएगा अच्छे से, दो तीन बार में तो पूरा रट जाएगा। तो ये मोस्टली एक आध क्वेश्चन इसका पूछ लिया जाता है, इसलिए देख लेना, इंपॉर्टेंट है, जीके का पार्ट है ये एक तरह से। और अब हम अगले वीडियो में देखने वाले हैं सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।